हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study IAS N PCS में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ट्वेंटी सेवन दिसंबर में जो पेपर आया था, पेपर वन, उसका मेमोरी बेस्ड जो सॉल्यूशन है वो हमारे पास में अवेलेबल है। तो चलिए हम उसे देख लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक ही रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स कि आप लोग वीडियो को देखते हैं, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओके, तो ठीक है, पहला देख लेते हैं हम जो क्वेश्चंस आए थे उसके अकॉर्डिंग मैं बताती जाऊंगी आपको किस तरह का पेपर आया था। एक तो आपका डीआई का जो क्वेश्चन आया था वो आप कह सकते हैं कि इस बार का इजी था। ओके, एक्सपेक्टेशंस यही है कि इजी ही होगा, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का यही कमेंट था कि इजी था, तो इसलिए मैंने इसे इजी ही लिखा है। बीच में देखा गया था कि टफ लेवल क्या रहते, मतलब मॉडरेट टू टफ लेवल था, और स्टार्टिंग में टफ ही आए थे, कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा थी उनमें, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशंस थी जो स्टार्टिंग फेज़ में हुए थे। उसके बाद में जो सेकंड फेज़ में हुए थे उसमें देखा गया था थोड़े मॉडरेट टू टफ थे। फिर उसके बाद में उनको क्वेश्चंस के जो अभी पैटर्न आ रहे हैं फेज़ थर्ड में वो ईजी आ रहे हैं। इसके बाद में ई सी टी का देखें तो कोडिंग एंड डिकोडिंग के ऊपर हैं। ठीक है, मैंने पहले भी आपको बताया था कि मेरे वीडियो बहुत यूज़फुल था, उसमें मैंने इंपॉर्टेंट सारे कहे थे आपसे करने के लिए, पूरे पेपर का उसमें निचोड़ बताया था, समराइजेशन बताया था कि अभी तक किस तरह के पेपर आ रहे हैं और किस तरह का पैटर्न आने वाला है। इसके बाद में आपका एक्ट ट्वेंटी वन ए के बारे में पूछा गया था क्वेश्चन में। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो ये था टू जेड फोर एक्स जो अवेलेबल है उसके अकॉर्डिंग बता रही हूँ। मैंने इसे सॉल्व नहीं किया है, आप करके देख लेना, क्योंकि ये मतलब थोड़ा डाउट लग रहा है इसमें। वैसे two four seven and eleven में आप रिलेशन देख सकते हैं। अब ऑप्शन क्या थे तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही ये सीरीज़ जो है सॉल्व होती हैं। ठीक है, बाकी ये देखिए नेक्स्ट है आपका ब्लू बेबी सिंड्रोम करके। देखिए ये फेज़ वन वाले में भी आया था, जो ट्वेंटी और ट्वेंटी वन नवंबर में जो हुए थे एग्ज़ाम फ्रेंड्स, उनमें ये आया हुआ था। इसलिए पेपर प्रीवियस वाले करने बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ऐसा नहीं है कि वो हो गए हैं तो अब नहीं आएगा। उससे रिलेटेड क्वेश्चन आया था, ऑप्शंस इसके नहीं मालूम है हमें, लेकिन इससे रिलेटेड क्वेश्चन आया था। ओके, इसके बाद में कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी पे रिलेटेड क्वेश्चन आया था। ठीक है, और एसडीजी के ऊपर देखिए, एसडीजी के ऊपर और एमडीजी के ऊपर तो क्वेश्चंस आ ही रहे हैं, मैंने पहले भी आपसे कहा था। ओके, तो एसडीजी के ऊपर क्वेश्चन थे। ठीक है, एसडीजी पे क्वेश्चन था सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। और इसके अलावा आपका एक सेकेंड, इसके बाद में आप आरसी देख सकते हैं। आरसी जो आई थी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन वो इजी था, ठीक है। प्रैक्टिस लेकिन चाहिए, ऐसा भी नहीं था कि बिल्कुल ही सिंपल था, इजी टू मॉडरेट लेवल आप इसे कह सकते हैं, ठीक है। Easy to moderate, okay, easy to moderate level था। और इसके बाद में इंटरनेट ऑफ थिंग्स देखिए, ये भी क्वेश्चन पहले आ चुका था, ठीक है। अगर आपने प्रीवियस वाले करे हुए थे क्वेश्चन तो आपको बेनिफिट मिलेगा। मॉडम का फुल फॉर्म पूछा था, ठीक है। आप मुझे कमेंट करके बताएंगे मॉडम का फुल फॉर्म क्या है। I know काफ़ी सारे 80% स्टूडेंट्स का तो ये सही होना है। और आईसीडी में देखिए मैचिंग का क्वेश्चन था, सीडी रोम है ना, इस तरीके से उसमें मैचिंग दी गई होगी तो वो उसके अकॉर्डिंग होगा। बाकी आपका नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के ऊपर एजर्शन रीजनिंग में था, एजर्शन और रीजनिंग दिया था। अब बच्चों का कहना है कि एजर्शन रीजनिंग जो थे वो थोड़े से टफ लेवल के थे, लेकिन अगर आपने पढ़ा हुआ होगा तो हो गया होगा सॉल्व, है ना। बाकी क्वेश्चन ए आई सी टी ई से भी था। नेक्स्ट देख लेते हैं, ये देखिए नेक्स्ट आपका कमीशन से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे गए थे, है ना। कमीशंस के ऊपर कुछ क्वेश्चंस थे और फैलेसी के ऊपर दो क्वेश्चन आए थे। ये मैं जो 27 दिसंबर को शिफ्ट वन और शिफ्ट टू दोनों के बता रही हूँ, है ना, एक ही का नहीं बता रही हूँ। शिफ्ट वन शिफ्ट टू दोनों के ही हैं ये। और टीचर स्टूडेंट रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चन आया था, है ना। पहले भी पी वाई क्यू एस में भी हम ऐसे क्वेश्चन देख चुके हैं, ठीक है। अब उसे देख के ये सॉल्व करना होता है कि टीचर हैंड से दिया हुआ है क्वेश्चन या स्टूडेंट की तरफ से पूछा गया है, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन भी था। थोड़ा कॉमन सेंस यूज़ करके आप इसे कर, कर सकते हैं। 45 स्टूडेंट और एट, वो जो एक क्वेश्चंस होते हैं ना जिसमें कि आ, मतलब टोटल स्टूडेंट दे दिए और एटीन्थ पोजीशन दे दी, ठीक है, एटीन्थ पोजीशन दे दी, फिर नीचे से या ऊपर से वो काउंट करवाते हैं और फिर वो पूछते हैं कि क्या है। तो इस तरह का ये सीक्वेंस वाला क्वेश्चन था, ओके। और इसके बाद में एक ये सीरीज़ इसका ये अवेलेबल हुआ है 27 28। अब इसमें ये ऑप्शंस के अकॉर्डिंग क्या रहा होगा, तो सिंपल था सभी ने कहा, तो यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया है। और आईसीटी के जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन थे वो थे, क्लॉकवाइज जो वॉच वाले क्वेश्चंस आते हैं टाइम वाले वो क्वेश्चन थे, है ना। इसके बाद में जो क्वेश्चन थे वो रीजनिंग, देखिए रीजनिंग का मॉर्निंग शिफ्ट में इजी था, ठीक है, और रीजनिंग इवनिंग शिफ्ट में थोड़ा सा इजी टू मॉडरेट में था। और ब्लूम्स की देखिए, मैंने ब्लूम्स टैक्सोनॉमी और वो सारे आपको बताए थे कि टीचिंग मॉडल्स जरूर करके चाहिएगा। देखिए क्वेश्चन आ गया, ब्लूम्स, बेंजामिन ब्लूम का आया। एक तो इसका होता है के सी आ से, है ना, और एक है आपका रू आ तो एक इसका है के सी आर सी और एक इसका है रू आ ई सी, ठीक है। तो ये दोनों हैं इसके, और इनके कभी-कभी ईयर भी पूछ लेता है, जैसे कि पी वाई क्यू एस में हमने देखा है। एक तो ये है आपका 1956 का और है 2001, ठीक है। अब ये क्या बेंजामिन ब्लूम के ही हैं दोनों, पहले उन्होंने ये दिया था और फिर ये दिया था, ये वर्ब की फॉर्म में है और ये नाउन की फॉर्म में है, इस तरीके से ये दोनों दिए गए थे। और इसके ऊपर एवरी शिफ्ट में एक क्वेश्चन आता ही आता है। तो I hope आप लोगों ने अच्छा करा होगा पेपर। इसके ऊपर सीक्वेंस ही पूछा था, तो ये सीक्वेंस याद करने के लिए निमोनिक अच्छा है। आप अब मैंने कहा है आप अपने आप ही बना लिया करिए, याद रहते हैं। एस डी जी सस्टेनेबल, देखिए मॉर्निंग शिफ्ट में वो वाला आया था जिसमें कंट्री वाइज पूछा गया था सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में, गोल के बारे में, और इसमें टारगेट अचीव्ड बाय पूछा गया था। ये तो बहुत ही ईजी था, 2030 था ये, ठीक है। कब तक का टारगेट रखा गया है? 2030 तक अचीव करने का टारगेट रखा गया है। इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन था वो था इंटरेस्ट बेस्ड, है ना। मैंने कहा था simple interest and compound interest के बहुत ही इजी क्वेश्चन आ रहे हैं, अगर आपने प्रैक्टिस करके गए होंगे तो ज़रूर कर पाए होंगे। एवरेज का क्वेश्चन था, और एक जो आता है आपका टैंक फिल करने वाला, और टैप से नल से जो पानी खोल करके वो भरने का टाइमिंग जो होता है उसमें, ठीक है, उसमें टाइम पूछा गया था। जिनकी मैथ्स पे कमांड थी, जिन्होंने प्रैक्टिस करी हुई थी, वो इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से हैंडल कर पाए हैं। इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन आया था वो रिसर्च मैचिंग क्वेश्चन था, हाइपोथीसिस। एक्चुअली उसमें एक ऑप्शन था हाइपोथीसिस, तो वो स्टूडेंट को याद था तो उन्होंने बताया था। हाइपोथीसिस भी उसमें एक ऑप्शन था, रिसर्च के मैचिंग थे, दोनों तरफ मैचिंग था, ठीक है। अगर आपको एक ऑप्शन मालूम था या दो ऑप्शन मालूम थे तो ईजीली बच्चों ने सॉल्व कर लिया है। इसके बाद में क्लासरूम कम्युनिकेशन के ऊपर था। देखिए ये टीचर के हैंड से था क्वेश्चन, आपको ये ध्यान देना होता है जब आप क्वेश्चन पढ़ते हैं कि वो किस किस रिगार्डिंग पूछा गया है। एक तो इसमें दिया हुआ है टीचर बेस्ड, तो सिंपल आपको फिर ये देखना था कि टीचर का वहाँ पे रोल किस तरीके से, जो कि जजमेंटल रहे, स्टूडेंट के बेनिफिट में रहे, ठीक है। तो ये कम्युनिकेशन का क्वेश्चन हो गया। इसके बाद में कंप्यूटर का क्वेश्चन था, ठीक है, कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन अच्छे थे। नेशनल लिटरेसी डे, ठीक है, तो नेशनल लिटरेसी डे ये तो 8 सितंबर है, आप मुझे आंसर बताइएगा इसका, ठीक है, 8 सितंबर। बाकी एनवायरनमेंट के मैचिंग क्वेश्चन थे, अगर आपने एनवायरनमेंट के करंट टॉपिक्स पढ़े हुए हैं तो ये हो गया होगा। इसके बाद में कम्युनिकेशन बैरियर्स, ठीक है, कम्युनिकेशन बैरियर्स जैसे क्या क्या कम्युनिकेशन में बैरियर्स आ रहे हैं, मैंने बताया था आपको कि बैरियर्स ज़रूर करिएगा ईच एंड एवरी उसमें जितने भी शिफ्ट हो रहे हैं उसमें ये क्वेश्चन आ रहा है। प्रोबेबिलिटी सैम्पल्स, ठीक है, प्रोबेबिलिटी सैम्पल्स के ऊपर भी क्वेश्चन आया था और एसर्शन रीजंस के भी क्वेश्चन आए थे। ऐसा नहीं हुआ है कि कुछ अलग से आया है, बस ये है कि आप कितना पढ़ के गए थे, कितना आपका प्रैक्टिस था। कोर पॉइंट ये है कि आपने जो आ रहा था उसकी प्रैक्टिस की हुई थी या नहीं की हुई थी, उसी में से क्वेश्चंस आए हैं। ओके, तो देख लेते हैं अभी रिसर्च के सीक्वेंस आए और एक आया था आपका ए ई आई ओ, इसमें करेक्ट ऑप्शन आपको चूज़ करना था। ये हो गया आपका ए ई आई ओ, ये है, ये है, इस तरीके से ये पूछा गया था। और कम्युनिकेशन यूनिवर्सल प्रोसेस, ठीक है, कम्युनिकेशन का यूनिवर्सल प्रोसेस एक क्वेश्चन इसके ऊपर आया था। तो ये था आपका पूरा वीडियो जिसमें कि हमने ये बताया आपको कि कौन-कौन से क्वेश्चंस यहाँ पे आए थे, ठीक है, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस थे आपके। ओके, तो आई होप यू गाइज आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। जो ये क्वेश्चंस हैं इसमें कोर आपके जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो यहाँ पे मैंने बताने की कोशिश की है। और अगर आप लोगों को लगता है कि इसमें कोई टॉपिक ऐसा है जो आपको नहीं समझ आ रहा है तो आप मुझे पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, या अगर आ-, आपने भी ये पेपर अटेम्प्ट किया था, कोई क्वेश्चन छूट गए हैं तो आप मुझे मैसेज करके बता सकते हैं, जिससे कि मैं इसे ऐड कर दूंगी, बाकी स्टूडेंट के लिए बेनिफिशियल रहेगा। आप देख रहे हैं कि जितने भी पी वाई क्यू एस हम सभी कराने की कोशिश कर रहे हैं, जो रह गए हैं नवंबर के हम उन्हें भी लेके आएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके नेक्स्ट जो लोग नेक्स्ट अटैम्प्ट देने वाले हैं, तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये बहुत बेनिफिशियल होने वाला है। आपको कोर पॉइंट्स मालूम पड़ेंगे, इंपॉर्टेंट कोर एरियाज़ मालूम पड़ेंगे, क्या मिस्टेक्स होती हैं, क्या चीज़ हम छोड़ देते हैं, क्या इंपॉर्टेंट है। देखिए पढ़ना तो फिर बहुत सारा है, है ना, मैं इस पर एक वीडियो बना दूंगी, लेकिन आपको पढ़ना स्मार्टली है, है ना। जो इम्पोर्टेंट है वो तो छूटना ही नहीं चाहिए, पढ़ना तो पूरा ही है, बट जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है उसकी डेली प्रैक्टिस भी करनी चाहिए, ठीक है। तो मैं समझती हूँ कि आप लोगों को काफ़ी चीज़ें समझ में आई होंगी। बाकी ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आगे के टॉपिक्स पे बात करते हैं, और बने रहिएगा हमारे साथ में, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा। बहुत मेहनत लगती है फ्रेंड्स इन सबको बनाने में, आपके लिए सारी, अ, चीज़ें हम कलेक्ट करते हैं, राइट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाते हैं। तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा और शेयर भी जरूर करिएगा, because sharing is caring friends. ठीक है friends, I hope all you are doing well. All the best for your upcoming examination and preparation for your NET examination and other examination. ठीक है, टिल देन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके।